Hello friend, welcome to my YouTube channel. बात करेंगे Coal India के बारे में, जो कि अभी अभी मैनेजमेंट की ओर से जनवरी मंथ के बिजनेस रिपोर्ट रिलीज़ कर दिए है। तो किस तरह के बिजनेस रिपोर्ट देखने को मिल रहा है उसके ऊपर मैं एनालिसिस करेंगे और आगे क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट स्टॉक्स में नज़र आ सकते हैं उसके बारे में भी इन्फॉर्म करने की कोशिश करूँगा इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड्स, वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें। चैनल बनाए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हो। और telegram channel का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो जो रिपोर्ट्स निकल के आया है बिजनेस के वो आप लोगों के सामने है। हम द इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट के ऊपर आया है और बताया जा रहा है कि Coal India production rise seven percent in January month, यानी फ्रेंड्स सेवन परसेंट का प्रोडक्शन राइज हुआ है, जो कि फ्रेंड्स ऐसे प्रोडक्शन राइज नहीं होता है। अगर डिमांड बढ़ेगी तो प्रोडक्शन भी बढ़ाना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो ये कहीं यहाँ पे अच्छी पॉजिटिव पॉइंट निकल के आ रहा है फ्रेंड्स कि कहीं ना कहीं बिजनेस है वो कहीं ना कहीं बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं Coal India के। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जनवरी मंथ की बात करें तो 64.5 मिलियन टन का जो प्रोडक्शन था वो इंक्रीज़ हुआ है फ्रेंड्स, जो कि पिछले साल के मुकाबले देखें तो आप देख सकते हैं लास्ट ईयर 60.4 मिलियन टन का प्रोडक्शन था, तो उसके मुकाबले यहाँ पे 6.7 परसेंट का जंप नज़र आ रहा है। कहीं ना कहीं प्रोडक्शन इंक्रीज़ होता हुआ देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। और अभी तक की मैं बात करूँ यानी एफ वाई ट्वेंटी टू अप्रैल से जनवरी तक की अगर हम बात करें तो तकरीबन आप देख सकते हैं चार सौ इकहत्तर मीट्रिक टन का आउटपुट नज़र आ रहा है, जो कि पिछले साल चार सौ तिरपन मीट्रिक टन का आउटपुट था। तो उसके मुकाबले फ्रेंड्स कहीं ना कहीं यहाँ पर हमें बढ़ोतरी नज़र आ रही है और साथ में हमें वॉल्यूम्स भी इंक्रीज़ होते हुए नज़र आ रहे हैं फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी इंक्रीज़ हुए हैं और जो कि हमें 23 परसेंट के, के ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो कि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में देखें तो 23 परसेंट का ग्रोथ नज़र आ रहा है। तो ओवरऑल फ्रेंड्स देखें तो बिजनेस रिपोर्ट काफ़ी शानदार और तगड़े देखने को मिल रहा है और इसके दम पे आपको हो सकता है तेज़ी की सिचुएशन भी स्टॉक्स में नज़र आ सकती है, जो कि हमारे जो prime members है उसको तो हमने 140 के आसपास ही खरीदारी करवाई थी Coal India में। तो आगे क्या पॉसिबल लेवल ऑफ टारगेट देखने को मिलता है उसके ऊपर मैं एनालिसिस करें। उससे पहले आज के कारोबार की सिचुएशन के ऊपर एक नज़र करें तो आज हमें दो परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ क्लोजिंग नजर आई, जो कि प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी एक सौ उनसठ रुपये अस्सी पैसे पे। ओपनिंग देखने को मिली एक सौ बासठ रुपये पे, अच्छा खासा गैप ऑफ ओपनिंग हाई बनाया एक सौ तिरसठ रुपये पैंतालीस पैसे का और लो देखने को मिला एक सौ अट्ठावन रुपये साठ पैसे का। और डबल परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई आज वो तकरीबन बासठ लाख साठ हज़ार शेयर्स की क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें तो इकसठ लाख तेईस हज़ार शेयर्स की डबल क्वांटिटी, डबल परसेंटेज देखें तो तैंतीस परसेंट के आसपास के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो कारोबार का सिचुएशन तो यहाँ पे हमें अच्छा नज़र आ रहा है। चार्ट्स के ऊपर देखते हैं कि नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट नज़र आ सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Coal India का चार्ट मैंने वीकली टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है। यहाँ पे सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो 140 से 150 की जो रेंज है वहाँ पे मैं स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले दिनों भी कहीं ना कहीं वही लेवल से एक अच्छा आपको देखने को मिला था।
दो सौ रुपये तक का। फिर वहाँ से कंटिन्यूसली गिरावट और फिर वही लेवल से आसपास से हमें संभलता हुआ Coal India नज़र आ रहा है और यहाँ से मैं अच्छी रिकवरी भी देखने को मिल रही है फ्रेंड्स। अगर जैसे 170 के ऊपर सस्टेन रहता है तो यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट एक सौ पिचासी का और उसके ऊपर दो सौ रुपये तक के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं और दो सौ रुपये से फिर से आपको एक करेक्शन नज़र आ सकता है एक सौ साठ, एक सौ सत्तर तक के फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि फ्रेश खरीदारी करने के लिए आप 140, 150 की रेंज में फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं फ्रेंड्स। और आपका एसएल रहेगा 138 का। 138 के साल एसएल के साथ आप यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन अभी आप चाहे तो वेट एंड वॉच करें, निचले लेवल पे पोजीशन बनाइए फ्रेंड्स। और ऊपर की तरफ टारगेट भी काफ़ी अच्छे देखने को मिल सकते हैं दो सौ रुपये तक के, लेकिन आपको पेशेंस के साथ पोजीशन को होल्ड करना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो आप इन लेवल को वॉच आउट करें, अपना स्टडी कंडक्ट करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें। चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.